Hello friends, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel पे। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही टेस्टी और चटपटा रेसिपी जो कि है kurkure momos. ये बहुत ही अच्छा लगता है, सभी को बहुत ही पसंद आएगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो मेरी उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना शुरू करते हैं हम kurkure momos. तो इसकी इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। चलिए इसकी फीलिंग बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए देख लेते हैं। यहाँ मैंने आधा कप सोयाबीन चंक्स जो है एक बार मिक्सी में रफली ग्राइंड कर लिया था। इसको मैंने भिगो दिया था आधा घंटा के लिए। देखिए अच्छे से फूल गया है। एक कप हम कद्दूकस किया हुआ पत्ता गोभी ले लेंगे, एक गाजर हम कद्दूकस कर लेंगे और एक मीडियम साइज़ प्याज बारीक काट लेंगे। यहाँ आधा छोटा चम्मच Red chilli powder, आधा छोटा चम्मच Blackpepper पाउडर, एक इंच टुकड़ा बारीक कटा हुआ अदरक, चार से पाँच लहसुन बारीक कटी हुई और दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई और नमक स्वाद अनुसार। तो चलिए सबसे पहले फिलिंग को बनाना शुरू करते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे, एक से दो चम्मच, और फिर इसको हम मेल्ट होने देंगे। जब ये बटर मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इन सभी को बारी बारी से डाल देंगे इसमें इस तरह से, और इसमें अच्छी तरह से हम भून लेंगे और फ्लेम मीडियम रखेंगे। देखिए इस तरह से हम चलाते हुए इसको भून लेंगे और फिर हम इसमें थोड़ा सा भून जाए तो हम इसमें जो सोयाबीन चंक्स जो हमने भिगो कर रखे थे उसको हम डाल देंगे इस तरीके से, और एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि जो भी इसमें जो मॉइस्चर है वो एकदम ख़त्म हो जाए, बिल्कुल ड्राई हो जाए। तो देखिए यहाँ हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें सब सब्जियाँ डालेंगे। सबसे पहले प्याज डाल देंगे, इसको भी डालकर हम भूनेंगे दो से तीन मिनट तक अच्छे से। देखिए ये भी थोड़ा सौते हो रहा है। अब हम इसमें बाकी की सब सब्जियाँ डालेंगे। तो इसमें डाल देंगे गाजर और इसको भी मिक्स कर लेंगे। इसको भी एक मिनट भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप जैसा खाते हो अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो इसमें नमक डालने के बाद हम डाल देंगे इसमें Blackpepper पाउडर, तो इसको भी डाल देते हैं। और फिर हम इसमें डालेंगे Red chilli powder तो इसको भी डाल के हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से इसको भी चला के कुछ सेकंड के लिए हम इसको भून लेंगे, इसमें मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें सोया सॉस और विनेगर भी डाल सकते हैं या शेजवान चटनी भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पत्ता गोभी और इसको भी डालकर हम एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि जो भी मॉइस्चर इन सब सब्जियों का है वो एकदम ख़त्म हो जाए, एकदम ड्राई हो जाए। देखिए ये बिल्कुल मिक्सचर हमारा बन के तैयार है, फिलिंग बन गया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इस फिलिंग को हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब तक हमारा फिलिंग ठंडा हो रहा है, आइए डो बना लेते हैं। यहाँ हमने एक कप मैदा और ये आधा कप, पूरा डेढ़ कप मैदा लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच नमक, वन फोर्थ टी स्पून नमक, और डालेंगे हम एक टेबल स्पून ऑयल। तो इसमें ऑयल डाल के हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे इन सभी चीज़ों को। देखिए इस तरह से हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छा हम सॉफ्ट एक डो बना लेंगे। देखिए हमारा डो बन के तैयार है। एकदम ऐसा ही सॉफ्ट डो बनाना है। देखिए इस तरह से एकदम सॉफ्ट डो बना के अब हम इसको ढक के 10 मिनट तक रख देंगे ताकि हमारा जो डो है वो बिल्कुल सेट हो जाए। आइए हम आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ जो हम kurkure momos बनाएंगे उसके लिए हमने आधा कप ये मैदा और आधा कप कॉर्नफ्लोर, ये दोनों चीज़ें ली हैं। और ये है Red chilli powder, भुना हुआ जीरा powder, आमचूर powder, Kashmiri red chilli powder और Blackpepper पाउडर। और लेंगे नमक स्वाद अनुसार। और इसको बनाने के लिए पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो आइए ये घोल तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में हम मैदा और कॉर्नफ्लोर को डाल देंगे और फिर हम इसमें बाकी के सभी इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच Red chilli powder, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच Blackpepper पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी Red chilli powder और फिर हम इसमें डालेंगे नमक।
नमक का ध्यान रखेंगे क्योंकि डो में भी हमने थोड़ा सा नमक डाला है और फिलिंग में भी नम, नमक है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें भी। और हम फिर हम इसमें मिक्स करने के बाद पानी डाल के एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। और ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल इसमें लम्ब्स ना हो, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम एक डायरेक्शन में ऐसे घुमाते हुए एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। देखिए ये बैटर हमारा बनके तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए, न ज़्यादा पतला न ज़्यादा गाढ़ा। तो देखिए इसका कंसिस्टेंसी जो है इस तरीके का होना चाहिए। इस तरीके से हम बैटर बना लिए हैं। देखिए हमारे डो को भी 10 मिनट हो गए हैं, ये बिल्कुल सेट हो गया है। आइए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो एक बार इस तरह से इसको ऐसे करके हम मसल के ऐसे कर लेंगे और फिर हम छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे जिससे कि हम छोटी-छोटी पूरियाँ टाइप का बना सकें। तो जितना छोटा बड़ा आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से बना सकते हैं। तो देखिए सभी डो को पूरा इस तरह से हम लोइयों में काट लेंगे और फिर इन सबको हम ऐसे हथेलियों में गोल कर लेंगे और फिर हम इसे बेलना शुरू करेंगे। तो इसको हम सूखे आटे में ऐसे लगाकर और पतला बेल लेंगे। तो इन सभी लोइयों को हम बेल के तैयार कर लेते हैं। देखिए हमारी पूरी बन के तैयार है। देखिए इतनी पतली होनी चाहिए। तो देखिए सारी पूरियाँ बन के तैयार हैं। अब आइए हम इसको फिल करना शुरू करते हैं। ये हमारा फिलिंग भी जो वो भी ठंडा हो गया है। तो इस तरह से हम एक पूरी ले लेंगे और थोड़ा सा पानी रख लेंगे। पानी हम इस पूरी के किनारे किनारे हम ऐस इस तरह से हम लगा देंगे एक बार और फिर बीच में हम फिलिंग को रख देंगे। देखिए इस तरह से। और फिर फिलिंग को रखने के बाद हम चारों तरफ से इसको पकड़ते हुए इसको बंद कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम ऐसे साइड से पकड़ते हुए ऐसे ले चलेंगे गोल और फिर इस तरह से हम बंद कर देंगे। ये जो मोमोज़ है थोड़ा हम लंबा इस शेप में बना रहे हैं। तो देखिए हम इस तरह से हम सभी मोमोज़ को बना लेंगे। देखिए और एक और हम दिखा रहे हैं आपको। तो इस तरह से साइड में हम पहले पानी लगाने के बाद बीच में हम इस तरह से भर लेंगे और फिर भरने के बाद हम इस तरह से इसको पकड़ते हुए ऐसे घुमाते जाएंगे और ऐसे फोल्ड करते हुए लेते जाएंगे। जब आधा फोल्ड हो जाएगा तब हम इसका मुंह ऐसे बंद कर देंगे जिससे कि शेप जो है ऐसे लंबे में आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमने सारा भर के तैयार कर लिया है।
अब हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। तो अब इस तरह से हमने जो बैटर बनाया था वो, और यहाँ पे हमने कॉर्नफ्लेक्स लिया है, इसको हमने अच्छे से क्रश करके थोड़ा सा बारीक कर लिया है। तो अब हम इस एक ऐसे मोमोज़ ले लेंगे और एक हाथ से मोमोज़ को ऐसे डिप करेंगे बैटर में और फिर उसको हम ये जो क्रश किया हुआ कॉर्नफ्लेक्स है उसमें हम इस तरह से डाल देंगे और ऐसे ऊपर से हम डालते जाएंगे ताकि इसमें अच्छे से कोट हो जाए। देखिए इस तरह से हम इसमें बिल्कुल अच्छे तरह से घुमा घुमा के कोट कर लेंगे। तो जो कॉर्नफ्लेक्स का चूरा है इसमें अच्छे से कोट हो जाना चाहिए इस तरह से। तो इसी तरह से हम बाकी के भी जो मोमोज़ हैं उसको हम कोट कर लेते हैं। सबसे पहले डिप करेंगे बैटर में और फिर हम डालेंगे कॉर्नफ्लेक्स के चूरे में और फिर चारों तरफ से अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इसी प्रकार के हम इसी प्रकार से हम सभी मोमोज़ को कोट कर लेते हैं और फिर कोट करने के बाद हम इसको पाँच मिनट तक रख देंगे ताकि ये पूरा सेट हो जाए अच्छे से हमारा जो मोमोज़ हैं। और फिर हम इसको फ्राई करना शुरू करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने ऑयल रख दिया है गैस पे। तो इसको मीडियम आंच पे जब मीडियम गर्म हो जाए तब हम फ्राई करना शुरू करेंगे। तो देखिए ये जो ऑयल है ये मीडियम गर्म हो चुका है। तो इस तरह से हम जितना तेल डाले हैं उस हिसाब से हम डालकर इसको अच्छे से फ्राई करेंगे मीडियम आंच पे, ताकि अच्छे से ये अंदर तक फ्राई हो सके। अभी हम इसे चलाएंगे नहीं, एक से दो मिनट के बाद हम इसे आराम से पलट कर दूसरी तरफ ऐसे पलट देंगे। तो इस तरह से हम पलटते हुए इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम बीच-बीच में पलट के इसे एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये अब काफ़ी ब्राउन हो चुका है। देखिए हमारे जो kurkure momos हैं तल के तैयार है। अब हम इन्हें निकाल देते हैं एक टिश्यू पेपर पर, ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो पेपर में एब्जॉर्ब हो जाए। और चलिए इसे सर्व करते हैं और दिखाते हैं आपको।
आप देख सकते हैं कितना एकदम करारा बना है, क्रिस्पी बना है। तो friends इसे आप ज़रूर बनाएं। ये बाहर से एकदम क्रिस्पी है और अंदर से एकदम से
friends चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं मोमोज़ चटनी के साथ।
आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है।
ये आपने देखा कितना आसान है बनाना। आपने मोमोज़ तो कई तरह के खाए होंगे, पर आप इस तरह से एक बार kurkure momos ज़रूर ट्राई करें।
तो friends इसे आप ज़रूर घर पे बनाएं।
ये सभी को बहुत ही पसंद आएगा, जो भी आपके घर में मेंबर्स हैं सभी को बहुत ही पसंद आएगा।
तो friends, हमने momos की चटनी अपनी momos की रेसिपी में पहले दिखा चुके हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप फिर से जाकर वहां आप देख सकते हैं। तो friends, इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी।